Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज का वीडियो स्पेशली kabaddi के सभी रूल्स पर आधारित है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसके Measurement से रिलेटेड क्वेश्चन फर्स्ट वीडियो में है, जैसा कि मैंने कल अपलोड किया है। और आज की वीडियो में स-, kabaddi के सभी रूल्स के बारे में है। एंड बीच kabaddi क्या होता है, सर्कल kabaddi क्या होता है, उसके बारे में भी आपको इस वीडियो में जानकारी मिलेगी। तो एक भी क्वेश्चन मत मिस कीजिएगा दोस्तों, और अपना स्कोर भी चेक कीजिए कि आपका कितना सही होता है और क्या आप नहीं जानते हैं। जैसा कि दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं कि मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है, सभी चैप्टर थ्योरेटिकल चैप्टर सिलेबस के अकॉर्डिंग पूरा कर दिया गया है और मैंने हंड्रेड से ज़्यादा वीडियोज प्रीवियस एमसीक्यू क्वेश्चन पर बनाए हुए हैं और चैप्टर वाइज एमसीक्यूज का प्रैक्टिस भी कराया गया है। और जैसा कि मैं डेली बेसिस पे आपको प्रैक्टिस करा रही हूँ। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। क्वेश्चन है, kabaddi सीनियर पुरुष वर्ग में कितने भार वर्ग से अधिक होने पर खिलाड़ी प्रतियोगिता में भाग नहीं ले सकता? तो पचासी किग्रा से अधिक होने पर नहीं ले सकता प्रतियोगिता में भाग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, kabaddi सीनियर महिला वर्ग में कितने भार से अधिक होने पर खिलाड़ी प्रतियोगिता में भाग नहीं ले सकता? तो पचहत्तर किग्रा से अधिक होने पर खिलाड़ी प्रतियोगिता में भाग नहीं ले सकता। तो सीनियर पुरुष वर्ग में पचासी किग्रा से अधिक, सीनियर महिला वर्ग में पचहत्तर किग्रा से अधिक होने पर वह प्रतियोगिता में भाग नहीं ले सकता। नेक्स्ट है, किसी भी टीम के रेडर द्वारा अर्जित किया गया बोनस पॉइंट को हम स्कोर शीट में किस संकेतक से प्रदर्शित करते हैं? तो हम ट्रायंगल से प्रदर्शित करते हैं। नेक्स्ट है, अगर मैच के दौरान किसी खिलाड़ी को अंपायर या रेफरी द्वारा पीला कार्ड दिखाया जाता है तो क्या होता है दोस्तों? तो दो मिनट के लिए खिलाड़ी को मैच से बाहर कर दिया जाता है। जैसा कि दोस्तों kabaddi में तीन कार्ड का प्रयोग किया जाता है, हरा, पीला और लाल। हरा कार्ड दिखाने पर चेतावनी दी जाती है और पीला कार्ड दिखाने पर दो मिनट के लिए वह बाहर हो जाता है एंड लाल कार्ड दिखाने पर मैच से पूरा बाहर हो जाता है। नेक्स्ट है, Kabaddi में किसी टीम द्वारा अर्जित किए गए लीडिंग पॉइंट को हम स्कोर शीट में किस संकेतक से प्रदर्शित करते हैं? तो इसको हम प्रदर्शित करते हैं इनमें से कोई नहीं, ट्रायंगल, स्क्वायर, टी सेट, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट है दोस्तों, यदि टूर्नामेंट नॉकआउट पद्धति के आधार पर खेला जा रहा हो और मैच टाई हो जाए तो कौन, तो यहाँ पे ए एंड बी दोनों नियम लागू होगा, ऑप्शन नंबर डी है। तो क्या है, ए है आपका दोनों टीमों के पांच पांच खिलाड़ियों को चिन्हित करके उन खिलाड़ियों को बारी बारी से यानी कि अल्टर अल्टरनेट तरीके से रेड डालने का नियम लागू हो जाएगा। बी है बक लाइन ही बोनस लाइन में बदल जाएगी, यानी ए एंड बी दोनों है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। नेक्स्ट है kabaddimatch में जब किसी टीम को लोना लग जाता है तो उसे हम किस संकेतक से स्कोर शीट पर प्रदर्शित करते हैं? तो उसको हम हॉरिजॉन्टल के संकेतक से स्कोर शीट पर प्रदर्शित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पांच पांच रेड के नियम के बाद भी मैच टाई हो जाता है तो कौन सा नियम लागू होता है? तो कौन सा नियम लागू होता है? गोल्डन रेड का नियम लागू होता है। नेक्स्ट है गोल्डन रेड का नियम लागू हो जाने पर मैच का निर्णय क्या होता है? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन करेक्ट है कि जिस टीम का खिलाड़ी यानी रेडर गोल्डन रेड पर पॉइंट ले आता है उसी टीम को विजेता माना जाता है। जैसा कि दोस्तों इसको थोड़ा डिटेल में समझेंगे गोल्डन रेड को। जैसा कि गोल्डन रेड का नियम तब लागू हो जाता है जब दोनों टीमों के रेडरों द्वारा पांच पांच रेड डालने पर भी मैच का निर्णय नहीं हो पाता है, अर्थात मैच टाई हो जाता है, टाई ही रहता है, तो उसके बाद रेफरी द्वारा गोल्डन रेड नियम लागू किया जाता है। रेफरी द्वारा सबसे पहले दोनों टीमों के कप्तानों को बुलाकर टॉस कराया जाता है। उसके बाद जो टीम टॉस जीत लेती है वह कोर्ट या रेड लेने के लिए स्वतंत्र होती है।
उसे गोल्डन रेड डालने का मौका मिलता है और जो भी टीम प्रथम लीडिंग स्कोर बनाती है वही विजेता घोषित कर दी जाती है। यही गोल्डन रेड का नियम कहलाता है। नेक्स्ट है, kabaddi match शुरू करने के लिए कम से कम कितने खिलाड़ी प्रत्येक टीम में होने आवश्यक होते हैं? तो सात सात खिलाड़ी। नेक्स्ट है, अगर kabaddi match के दौरान किसी विपक्षी खिलाड़ी द्वारा रेडर की किट या सिर के बाल पकड़े जाते हैं और विदाउट स्ट्रगल रेड पकड़ा जाता है, रेडर पकड़ा जाता है, तो निम्न में से क्या होगा? तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी कि रेडर को नॉट आउट माना जाता है जाएगा और पकड़ने वाली टीम के विरुद्ध एक टेक्निकल पॉइंट दिया जाएगा अगर उसके बाल या सिर पकड़ते हैं तो। नेक्स्ट है, किसी भी टीम को लोना लगने के बाद यदि वह टीम एक मिनट के अंदर कोर्ट में प्रवेश नहीं करती तो निम्न में से क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट है, एंटी टीम को विजेता घोषित कर दिया जाएगा। ठीक है, यानी किसी भी टीम को लोना लगने के बाद यदि वह टीम एक मिनट के अंदर कोर्ट में नहीं प्रवेश करती है तो अगले टीम को, एंटी टीम को विजेता घोषित कर दिया जाएगा। नेक्स्ट है, अगर किसी टीम को लोना लगने के बाद टीम 10 सेकेंड के अंदर कोर्ट में दोबारा खेलने के लिए नहीं आती है तो निम्न में से क्या होगा? तो इसमें ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है कि एक टेक्निकल पॉइंट विरोधी टीम को दे दिया जाएगा अगर 10 सेकेंड के अंदर वह लोना मिलने के बाद नहीं आती है मैदान में खेलने तक। नेक्स्ट है, अगर किसी टीम का रेडर कांट लेट करता है, यानी kabaddi kabaddi कहने में लेट करता है, तो अंपायर द्वारा निम्न में से क्या निर्णय होगा? तो यहाँ विरोधी टीम को एक टेक्निकल पॉइंट दे दिया जाएगा। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। नेक्स्ट है, अगर किसी टीम के दो रेडर विरोधी टीम के कोर्ट में एक साथ रेड डालने चले जाएं तो अंपायर का निर्णय क्या होगा? तो दो रेडर एक साथ जा रहे हैं विरोधी टीम में, तो अंपायर का निर्णय क्या होगा? तो विरोधी टीम को रेड डालने का मौका दिया जाएगा तथा एक टेक्निकल पॉइंट भी दिया जाएगा। नेक्स्ट है, मैच के दौरान प्रत्येक टीम कुल कितने टाइम आउट ले सकती है? तो प्रत्येक हाफ में दो दो टाइम आउट ले सकती है। नेक्स्ट है, kabaddi match के दौरान दिया जाने वाला टाइम आउट कितने समय अवधि का होता है? तो 30 सेकेंड का होता है। यानी कि दोस्तों क्या समझे आप कि kabaddi टीम में प्रत्येक हाफ में दो दो टाइम आउट तीस तीस सेकेंड का दिया जा सकता है।
नेक्स्ट है, पुरुषों के लिए एक मैच की समय अवधि कितनी होती है kabaddi में? तो 40 मिनट का होता है, 20-20 मिनट के दो हाफ और 5 मिनट का मध्यांतर। नेक्स्ट है, महिलाओं के लिए एक मैच की समय अवधि kabaddi में कितनी होती है? तो इसमें 30 मिनट का होता है, 15-15 मिनट के दो हाफ और 5 मिनट का मध्यांतर। नेक्स्ट है, kabaddi कोर्ट के बाहर यानी बाउंड्री लाइन के चारों तरफ कितना फ्री स्पेस होना चाहिए? तो 4 मीटर होना चाहिए फ्री स्पेस। नेक्स्ट है, मैच के दौरान हम खिलाड़ियों का स्थानापन्न यानी सब्स्टिट्यूशन कब कब कर सकते हैं? तो हम टाइम आउट व मध्यांतर के दौरान कर सकते हैं। नेक्स्ट है, मैच समाप्त होने के कितनी समय अवधि पहले प्रत्येक टीम के स्कोर को रेफरी को बताना अनिवार्य होता है? तो 5 मिनट के अंदर। नेक्स्ट है, kabaddi match में कितने मैच अधिकारी होने अनिवार्य होते हैं? तो 6 अधिकारी होने अनिवार्य होते हैं, एक रेफरी, 2 अंपायर, एक स्कोरर, लाइनमैन और टाइम कीपर। यानी कि इसमें एक रेफरी होता है, 2 अंपायर होता है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर कोई रेडर kabaddi बोलता हुआ विरोधी कोर्ट में जाता है तो उसे तकनीकी रूप से क्या कहते हैं? तो कोई रेडर kabaddi बोलता हुआ कोर्ट में जा रहा है विरोधी के, तो उसको हम रेड बोला जाता है। क्या बोलते हैं? रेड। नेक्स्ट है, ए टीम का रेडर बी टीम के कोर्ट में रेड डालने जाता है तथा पॉइंट लेने के लिए बी टीम के एंटी से कांटेक्ट हो जाता है, तो उसे तकनीकी भाषा में क्या कहते हैं? स्ट्रगल। नेक्स्ट है, जब कोई रेडर एंटी कोर्ट में रेड करने जाता है और वह किसी एंटी यानी कि डिफेंसिव प्लेयर को बिना छुए लॉबी में चला जाता है तो निम्न में से क्या होगा? तो रेडर आउट हो जाएगा। ठीक है, किसी को बिना छुए लॉबी में चला जाता है तो रेडर क्या होगा? आउट हो जाएगा। नेक्स्ट है, जब कोई रेडर रेड के दौरान बोनस लाइन को क्रॉस करने के बाद लॉबी में जाता है तो निर्णय क्या होगा? तो निर्णय होगा कि एक बोनस पॉइंट रेड करने वाले टीम को दिया जाएगा तथा रेडर को आउट माना जाएगा। नेक्स्ट है, अगर खिलाड़ी टाइम आउट के दौरान अपने कोर्ट को छोड़कर बाउंड्री लाइन से बाहर आ जाता है तो अंपायर का निर्णय क्या होगा? तो अंपायर का निर्णय होगा कि एंटी टीम को एक टेक्निकल पॉइंट दे दिया जाता है। ठीक है, जब टाइम आउट के कोर्ट अपने कोर्ट यानी बाउंड्री लाइन को छोड़कर बाहर आ जाता है तब।
नेक्स्ट है दोस्तों, अगर मैच के दौरान किसी खिलाड़ी का टेम्परेरी सस्पेंशन हो जाता है और वह बिना रेफरी की आज्ञा के कोर्ट छोड़कर चला जाता है तो क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, विरोधी को, टीम को एक टेक्निकल पॉइंट दे दिया जाता है। नेक्स्ट है, अगर किसी टीम का रेडर Kabaddi बोलता हुआ विरोधी कोर्ट में जाता है और बकलाइन को क्रॉस करके Kabaddi बोलता हुआ अपने कोर्ट में वापस आ जाता है तो इसे तकनीकी भाषा में क्या कहते हैं? सफल रेड बोला जाता है तकनीकी भाषा में। नेक्स्ट है, अगर कोई रेडर रेड के दौरान एंटी और को छू लेता है और बकलाइन को क्रॉस नहीं करता और अपने कोर्ट में वापस आ जाता है तो निर्णय क्या होगा? तो जितने एंटी छुए जाएंगे उतने अंक अंक रेडर को दिए जाएंगे। नेक्स्ट है, निम्न में से क्या Kabaddi से संबंधित नहीं है? ऑप्शन है बोनस, गोल्डन रेड, लोना। ये तीनों संबंधित है बट ट्रम्पोलिन संबंधित नहीं है। ट्रम्पोलिन एक जिम्नास्टिक स्किल है। नेक्स्ट है दोस्तों, अगर कोई रेडर रेड डालने के लिए विपक्षी कोर्ट में पांच सेकेंड से अधिक समय लेता है तो निर्णय क्या होगा? तो निर्णय यहाँ पे ऑप्शन है रेड कैंसिल कर दी जाएगी, विपक्षी टीम को एक टेक्निकल पॉइंट दे दिया जाएगा, रेडर को चेतावनी दी जाएगी, आ, ए बी दोनों। तो यहाँ पे ए एंड बी दोनों होगा, रेड को कैंसिल कर दिया जाएगा, विपक्षी टीम को एक टेक्निकल पॉइंट दे दिया जाएगा। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। नेक्स्ट है ए के एफ आई यानी amateur kabaddi federation of India के द्वारा मान्यता प्राप्त बीच Kabaddi में पुरुषों के लिए कोर्ट की माप क्या होती है? तो ग्यारह गुणे सात मीटर। नेक्स्ट है ए के एफ आई द्वारा मान्यता प्राप्त बीच Kabaddi में महिलाओं के लिए कोर्ट की माप क्या होती है? तो दस गुणे छह मीटर। पुरुषों के लिए ग्यारह गुणे सात मीटर, महिलाओं के लिए दस गुणे छह मीटर। ठीक है। नेक्स्ट है बीच Kabaddi कोर्ट में रेत की गहराई कम से कम कितनी होनी चाहिए? तो तीस सेंटीमीटर। नेक्स्ट है किस खेल संस्करण में बोनस लाइन व बक लाइन नहीं होती है? तो बीच Kabaddi में बक लाइन और बोनस लाइन नहीं होती है, जबकि Kabaddi की तीन गामिनी, अमर और संजीवनी तीन विधियां होती हैं, तीनों में बक लाइन बोनस लाइन होता है, बट बीच Kabaddi में नहीं होती है। नेक्स्ट है किस खेल संस्करण में लॉबी नहीं होता है? तो बीच Kabaddi में नहीं होता है। नेक्स्ट है किस संस्करण में रेडर को प्रत्येक रेड पर पॉइंट लेना या देना होता है? तो बीच Kabaddi में। नेक्स्ट है ए के एफ आई द्वारा निर्धारित निर्णायकों की अधिकतम उम्र कितनी हो सकती है? तो अंठावन वर्ष। नेक्स्ट है ए के एफ आई द्वारा मान्यता प्राप्त सर्किल Kabaddi के सर्किल का व्यास कितना होता है? तो बाईस मीटर।
नेक्स्ट है दोस्तों, बीच kabaddi में एक टीम में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो एक टीम में कुल खिलाड़ी छह होते हैं। नेक्स्ट है, बीच kabaddi में प्रत्येक टीम में कितने कितने खिलाड़ी खेलते हैं? तो चार चार खिलाड़ी खेलते हैं, यानी कुल खिलाड़ियों की एक टीम में संख्या छह होना चाहिए और प्रत्येक टीम में कितने खेलेंगे तो चार चार। और ऐसे kabaddi में आपका होता है बारह खिलाड़ी साथ साथ खेलते हैं, पांच पांच आपके स्थानापन्न होते हैं। नेक्स्ट है, बीच kabaddi में कम से कम कितने खिलाड़ी होने पर मैच शुरू होगा? तो चार। तो दोस्तों ये था kabaddi से रिलेटेड संपूर्ण वीडियो। दो वीडियो में आपका kabaddi के सभी क्वेश्चंस पूरे हो गए, इससे बाहर कोई भी क्वेश्चंस नहीं पूछ सकता दोस्तों। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जो भी डाउट होगा मुझे क्लियर बताइए, कमेंट जरूर कीजिए दोस्तों, जिससे मैं आपके सभी डाउट को क्लियर कर सकूं। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी किया कीजिए दोस्तों। और डेली बेसिस पे आपके लिए मैं डेली वीडियोज बना रही हूँ, तो डेली बेसिस पे आप मेरे साथ जुड़े रहिए। तो दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो को अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।